So hey guys, welcome to Desi Ninja. So guys, पिछले वीडियो में मैंने जो आरसीबी का ब्रेक्स लगाया था उससे गाइस ब्रेक ऑयल थोड़ा बहुत इधर उधर गिर गया था। सो, मैंने सब कुछ रब करके उठा दिया था, बट अनफॉर्चुनेटली मुझे ये जगह पे नोटिस नहीं हुआ। R P M meter and speedometer के ऊपर थोड़ा थोड़ा गिर गया था। सो देख सकते हो गाइस, थोड़ा थोड़ा करके दाग हो चुका है। सो ये दाग गाइस जा नहीं रहा है, बहुत कुछ ट्राई किया मैंने। सो अभी क्या करेंगे गाइस, आज इसके ऊपर थोड़ा सा कुछ wrap करेंगे जैसे कि ये अच्छा लगे एंड दाग धब्बे इतना ना दिखे। सो पहले इसको क्लीन कर लेते हैं। सो ये मेरे पास है लिक्वी मोली का वाइजर क्लीनर जो मुझे एल आर एल मोटर से फ्री मिला था जब मैंने आरसीबी का ब्रेक खरीदा था। सो एक्चुअली ये क्लीनिंग में बहुत ही अच्छा है, मिरर्स वगैरह भी क्लीन बहुत ही अच्छी तरीके से करता है। एंड इसको गाइस एंटी फॉग लेंस के लिए भी लगा सकते हो अपने हेलमेट पे। सो इसको स्प्रे कर लेते हैं एंड क्लीन कर लेते हैं जगह। तो देख सकते हो गाइस पूरा साफ हो चुका है एंड फिर भी गाइस ऊपर का जो दाग है वो नहीं जा रहा है। सो अभी इसके ऊपर wrap करवाएंगे कुछ, देखते हैं क्या wrap होता है। एंड इसके साथ साथ सस्पेंशन एंड व्हील्स पे भी थोड़ा बहुत डिटेलिंग करवाएंगे। सो चलो चलते हैं। सो वापस आ चुके इधर राना स्टिकर है, उस पर अपना रैपिंग का काम करवाना है। एंड देख सकते हो गाइस लेंस के ऊपर क्या लग रहा है, ये एक पर्पल शेड वाला प्रोटेक्टिव फिल्म है जो लगा रहा हूँ। एंड देखते हैं गाइस कैसा लग रहा है। एक्चुअली ऊपर से बहुत ही कूल लग रहा है, जैसे कि देख सकते हो एक टिंट आ रहा है पर्पलिश ग्रीनिश टाइप का। सो अल्टीमेटली देखते हैं कैसा फिट एंड फिनिश होता है इसका। सो गाइस देख सकते हो कितना कूल लग रहा है। एक्चुअली जब सनरेज गिर रहा है तो और भी अच्छा लग रहा है, बहुत तरह का कलर्स दिख रहा है रिफ्लेक्शन में। सो गाइस इसका काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है एंड देख सकते हो बहुत ही मस्त लग रहा है। तुम लोग कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना तुम लोग को कैसा लगा ये प्रोटेक्टिव फिल्म। पर्पलिश शेड में है एंड बहुत तरह का कलर्स आ रहा है, ब्लू ग्रीन टाइप का। एंड एक्चुअली गाइस बहुत कूल लग रहा है, देख सकते हो शेड बहुत अच्छा है इसका। सो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। सो अभी व्हील का जो रिम है उसको wrap करेंगे एंड देखते हैं गाइस कौन से कलर में लिया जाए। सो गाइस देख सकते हो मैंने कलर थोड़ा लाइट ग्रीन टाइप का लिया, नियॉन ग्रीन या डार्क ग्रीन ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था। सो गाइस कटआउट्स देख सकते हो हो चुका है एंड जस्ट अब चिपकाना बाकी है। सो चिपकाने के बाद कैसा लगता है देखते हैं। सो गाइस अभी रिम पे ये स्टिकर चिपका लेते हैं। सो देख सकते हो गाइस ये ग्रीन एक्चुअली मुझे बहुत ही अच्छा लगा, नियॉन ग्रीन से तो बहुत बहुत गुना बेहतर लगा मुझे। नियॉन ग्रीन उतना खास पसंद नहीं है। सो, दो दो करके चार लगेगा, दो इनसाइड रिम पे दो आउटसाइड रिम पे। एंड कैसा लगा तुम लोग को ये कलर मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना, मैं ज़रूर जानना चाहूँगा।
सो, अभी गाइस सस्पेंशन के टॉप पार्ट को wrap करेंगे एंड ये देख सकते हो गाइस नया टाइप का एक पेपर आया है जो बहुत ही कूल लग रहा है एंड ये तीनों शेड में आता है, pink, purple and blue shade देख सकते हो एक ही पेपर में। और एक गाइस गोल्डन होता है जो सभी को पता है। सो अभी देखते हैं गाइस कैसा लगता है बाइक इसको wrap करके। सो गाइस जो पर्पल टाइप का प्रोटेक्टिव फिल्म था इसके ऊपर वो मैंने उतार दिया क्योंकि जब सनरेज गिर रहे थे बहुत ज़्यादा तो कुछ ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहा था एंड मीटर ठीक से विजिबल नहीं हो रहा था। सो अब एक ट्रांसपेरेंट लगा रहा हूँ ताकि अंदर का जो स्क्रैचेस है वो ना दिखे, मतलब जो दाग हो गया था वो ना दिखे बाहर से। सो, अगर तुम लोग पर्पल शेड या कोई भी शेड का लगाना चाहते हो डेफिनेटली लगा सकते हो। अगर मीटर पे उतना ध्यान नहीं देते हो तो उसको लगा के यूज़ कर सकते हो, ज़्यादा कुछ खास डिफरेंस नहीं होगा। बट मैं बहुत ज़्यादा देखता हूँ मीटर, इसीलिए मुझे प्रॉब्लम हो रहा था, थोड़ा रिफ्लेक्ट कर रहा था इसलिए नहीं दिखाई दे रहा था। सो, अगर तुम लोग दिखना चाहते हो तो डेफिनेटली ट्राई करो पर्पल शेड या कोई भी शेड, बहुत तरह के शेड में आता है, ब्लू ग्रीन ऐसा कुछ। सो ट्राई कर सकते हो। सो, इधर मेरा थोड़ा बहुत डिटेलिंग का काम कंप्लीट होता है। सो, अभी तुम लोग को एक फाइनल लुक दिखा देता हूँ। सो गाइस देख सकते हो ये कलर कितना कूल लग रहा है एंड I hope तुम लोग को ये वीडियो अच्छा लगा है एंड अच्छा लगा है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड हम लोग बहुत जल्द और भी वीडियोस लेकर आने वाले हैं। Till then take care, see you, bye bye.